नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने इस चैनल पर। इस वीडियो में दोस्तों हम बात करने वाले हैं DSSSB के बारे में। DSSSB द्वारा प्राइमरी टीचर की Vacancies जो आने वाली हैं उनके को लेकर के कुछ अपडेट है। ये अपडेट हमें RTI के माध्यम से ही पता चल पाया है। अभी मैं आपको दिखाऊंगा वो RTI जिसमें कि DSSSB ने ये जवाब दिया है कि वो प्राइमरी टीचर की Vacancies को लेकर क्या एक्शंस लेने वाली है, कब और कितनी Vacancies होगी इस पर बात कर लेंगे। ये आपके कुछ इंपॉर्टेंट सवाल हैं, काफ़ी दिनों से आप इंतज़ार कर रहे हैं कि कब और कितनी Vacancies आएगी। इसमें मेनली बात की गई है MCD, DOE जो डिपार्टमेंट है MCD का, doe का और NDMC का, ठीक है। इनमें जो प्राइमरी टीचर की Vacancies हैं इसके बारे में बात की गई। चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं बिना किसी देरी के। देखिए आप देख सकते हैं यहाँ पे ये DSSSB द्वारा दिया गया जवाब है RTI के लिए, जो RTI दायर किया गया था, जिसमें कि कुछ सवाल पूछे गए थे कि कितनी पोस्ट जो है असिस्टेंट टीचर की वो अभी तक खाली हैं MCD, DOE और NDMC में, और कितनी रिक्वेजिशन उनको भेजी गई है। साथ के साथ MCD को लेकर भी स्पेशली पूछा गया था कि कितनी रिक्वेजिशन आई है। तो आप देख सकते हैं ये जो आपको दिख रहा होगा इसमें जो डेट ऑफ फिलिंग है RTI की ये 19/5/2024 है, यानी कि 19 मई 2024 को रिसेंट की बात है। ये RTI दायर की गई थी और उसके द्वारा ये जवाब मांगा गया था DSSSB से। DSSSB ने जवाब देते हुए रिक्वेस्ट डिस्पोज कर दिया है 5/6/2024 को, यानी कि ये ये भी अभी की बात है, दो दिन पुरानी बात है। देखिए इसमें जवाब में ये कहा गया है कि no requisition has been received from MCD, DOE, NDMC for the post of assistant teacher primary as on date, यानी कि इस डेट तक अभी तक MCD, DOE और NDMC से किसी भी तरह की असिस्टेंट टीचर की पोस्ट को लेकर रिक्वेजिशन नहीं रिसीव की गई है। यानी कि यहाँ पे हम ये कह सकते हैं कि MCD, DOE और ND, NDMC की तरफ से किसी तरह का कोई रिक्वेजिशन अभी तक नहीं भेजा गया है DSSSB को। साथ के साथ नीचे स्पेशल लिखा भी है कि MCD को लेकर के ये बात कि no requisition received received from MCD for the post of assistant teacher primary as on date, यानी कि MCD की तरफ से भी कोई रिक्वेजिशन नहीं रिसीव हुआ है DSSSB को प्राइमरी टीचर की Vacancies को लेकर, यानी कि जिसको असिस्टेंट टीचर भी कहते हैं। तो जो लोग अभी तक उम्मीद में थे कि जल्द ही इसकी Vacancies आएंगी, तो यहाँ पर इस RTI के माध्यम से हमें यही पता चल पा रहा है कि अभी हमें और इंतज़ार करना पड़ेगा, क्योंकि अभी तक रिक्वेजिशन ही रिसीव्ड नहीं हुई है DSSSB को। और जब तक रिक्वेजिशन नहीं आती है, रिक्वेजिशन होता है कि Vacancies के लिए जो भी Vacancies पोजीशन होती है उसके अनुसार हर एक डिपार्टमेंट DSSSB को अपनी वैकेंसी डिटेल दे देता है और उनको कहता है कि भाई आप एडवर्टाइजमेंट निकालिए, तो वो रिक्वेजिशन होती है। तो रिक्वेजिशन नहीं आई है, MCD की तरफ से भी कोई नहीं आई, DOE की तरफ से भी नहीं आई और NDMC की तरफ से भी नहीं आई। ये स्पेशल असिस्टेंट टीचर यानी कि प्राइमरी टीचर की बात हो रही है, मैं यहाँ पे टीजीटी, पीजीटी या बाकी अदर पोस्ट की बात नहीं कर रहा हूँ। तो जो लोग प्राइमरी टीचर की Vacancies का इंतज़ार कर रहे थे, ये कम्प्लीटली उनके लिए है ये अपडेट। तो जो लोग इंतज़ार में थे अभी शायद उनको थोड़ा और इंतज़ार करना पड़ सकता है। तो चलिए इस वीडियो में हम इतना ही रखते हैं। I hope video आपके काम की होगी, इन्फॉर्मेटिव रही होगी। पसंद आई तो लाइक करिएगा, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। इस वीडियो को अपने दोस्तों तक शेयर कर दीजिएगा दोस्तों। मिले-, मिलेंगे अगले वीडियो में दोस्तों, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।